Hello and welcome back to Abhyuday classes UP. आज के इस वीडियो में हम हमारा हिस्ट्री का lessonplan, जिसका टॉपिक है हर्षवर्धन, इस पर चर्चा करने वाले हैं। जैसा कि अपने पिछले वीडियो में हमने गुप्तकालीन प्रशासन का lessonplan हमें कैसे बनाना है, कैसे लिखना है, इस पर चर्चा किया था। तो चलिए देखते हैं, ये हमारा पाठ्य योजना संख्या तेरहवें नंबर का है। ऑलरेडी हमने बारह पाठ्य योजनाओं पर चर्चा कर लिया है। अगर आपको उसकी आवश्यकता होती है तो आप एक बार चैनल पर चेक कर सकते हैं, आपको मिल जाएगा। मैं लिंक भी दे दूंगी, आप वहां से भी जाकर देख लीजिएगा। और हाँ, प्लेलिस्ट भी तैयार है, हिस्ट्री, सिविक्स, अन्य जो अदर सब्जेक्ट्स हैं उसके भी lessonplan आपको चैनल पर मिल जाएंगे। अगर आपको या किसी आपके दोस्त को उसकी ज़रूरत होती है तो आप उन्हें भी भेज सकते हैं और बता सकते हैं, ठीक है, उनके साथ शेयर कर सकते हैं। चलिए देखते हैं, हमारा आज का पाठ्य योजना प्रकरण है हर्षवर्धन। विद्यालय का नाम, ये सभी चीज़ें हम लिख लेते हैं, दिनांक, कक्षा, वर्ग, विषय, कालांश, अवधि। उसके बाद प्रकरण लिख लेते हैं। प्रकरण क्या है हमारा, हर्षवर्धन। ये लिखने के बाद हम क्या करते हैं, सामान्य उद्देश्य लिखते हैं। सामान्य उद्देश्य में पूर्ववत लिखकर आगे बढ़ेंगे। अगर सामान्य उद्देश्य के पॉइंट्स आपको चाहिए तो आप पहले और दूसरे स्टार्टिंग के पाठ्य योजनाओं में हमने सामान्य उद्देश्य के पॉइंट्स लिखे हुए हैं, उस पर चर्चा भी किया हुआ है, आप एक बार चेक कर सकते हैं, ठीक है, आपको मिल जाएगा। मैं लिंक दे दूंगी, आप वहां से जाकर देख लीजिएगा, आपको सुविधा हो जाएगी। चलिए देखते हैं, इसके बाद विशिष्ट उद्देश्य में हम कुल तीन उद्देश्य लिखते हैं, ज्ञानात्मक, बोधात्मक और क्रियात्मक। इसमें कुछ पॉइंट्स लिखते हैं, जैसे ज्ञानात्मक में पहला पॉइंट लिखेंगे, छात्र हर्षवर्धन के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकेंगे। दूसरा, छात्र वर्धन वंश की उपलब्धियों के बारे में जान सकेंगे। फिर बोधात्मक में लिखते हैं कि छात्र हर्षवर्धन के प्रशासन को समझ सकेंगे। और दूसरा पॉइंट है, छात्र हर्षवर्धन के व्यक्तित्व का बोध कर सकेंगे। उसके बाद क्रियात्मक में लिखते हैं कि छात्र हर्षवर्धन के कार्य को समझा सकेंगे और छात्र हर्षवर्धन की उपलब्धियों का उल्लेख कर सकेंगे। ये हो जाता है हमारा विशिष्ट उद्देश्य। इसके बाद हम लिखते हैं पूर्व ज्ञान। पूर्व ज्ञान में लिखेंगे छात्र गुप्त काल तथा वर्धन वंश के विषय में सामान्य जानकारी रखते हैं। पूर्व ज्ञान के बाद सहायक सामग्री लिखते हैं। सहायक सामग्री में लिखेंगे कि वर्धन वंश को प्रदर्शित करता हुआ चार्ट पेपर या चार्ट, ये हमारा हो जाता है सहायक सामग्री। जो भी चीज़ें हम टीचिंग के दौरान सहायक सामग्री में यूज़ करते हैं वो सारी चीज़ें यहाँ पे हम लिखते हैं। अब आते हैं हमारा मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रस्तावना के प्रश्न पर। इंट्रोडक्शन क्वेश्चन हम करते हैं। यहाँ पे आप प्रस्तावना प्रश्न लिख लेंगे, ठीक है। इसमें छात्र अध्यापक या छात्र अध्यापिका कथन और छात्र छात्रा कथन, इन दोनों चीज़ का, इन दोनों का कॉलम या बॉक्स बनाते हैं जिसमें हम क्वेश्चन करते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन है हमारा, बुद्ध तथा गुप्त के समय किसका आक्रमण जारी था? छात्र बताएंगे हूणों का। उसके बाद दूसरा, किस वंश के राजा ने हूणों को भारत से बाहर खदेड़ दिया था? छात्र बताएंगे पुष्पभूति वंश का। फिर तीसरा क्वेश्चन करेंगे कि पुष्पभूति वंश को और किस नाम से जाना जाता है?
छात्र बताएंगे कि वर्धन वंश। ये लिखने के बाद वर्धन वंश छात्र छात्रा कथन में लिख देंगे। फिर हमारा आता है समस्यात्मक प्रश्न, जो है वर्धन वंश का प्रथम राजा कौन था। ये हो जाएगा हमारा समस्यात्मक प्रश्न। यहाँ पे समस्यात्मक लिख देंगे। फिर उद्देश्य कथन लिखते हैं। उद्देश्य कथन में लिखेंगे, बच्चों आज हम वर्धन वंश के संस्थापक हर्षवर्धन के बारे में विस्तृत अध्ययन करेंगे। ठीक है, इतना क्लियर है। अब हम आगे बढ़ते हैं प्रस्तुतिकरण पर। प्रस्तुतिकरण लिखेंगे। इसमें हम बॉक्स बनाते हैं शिक्षण बिंदु का, छात्र अध्यापक या छात्र अध्यापिका कथन का, फिर छात्र छात्रा अनुक्रिया या छात्र छात्रा कथन का, और एक आखिरी में श्यामपट्ट कार्य का भी हम कॉलम बॉक्स बनाते हैं। इसमें हमारा जो पहला शिक्षण बिंदु है वह है वर्धन वंश। वर्धन वंश लिखेंगे। फिर क्वेश्चन करेंगे कि वर्धन वंश का प्रथम राजा कौन था। छात्र कथन में मौन लिख देंगे। उसके बाद स्पष्टीकरण लिखेंगे। स्पष्टीकरण में लिखेंगे कि गुप्त काल से लगभग सौ वर्षों बाद उत्तर भारत में एक नई शक्ति का उदय हुआ, जो वर्धन वंश के नाम से जाना जाता है। उसकी राजधानी थानेश्वर थी। इस वंश का प्रथम राजा प्रभाकर वर्धन था, जिन्होंने हुणों को उत्तर पश्चिम भारत से बाहर खदेड़ दिया था। प्रभाकर वर्धन के दो पुत्र राज्यवर्धन तथा हर्षवर्धन तथा पुत्री राज्यश्री थी। ये आप पहले शिक्षण बिंदु का स्पष्टीकरण देते हैं। इसके बाद श्यामपट्ट कार्य आप जो भी टीचिंग के दौरान श्यामपट्ट कार्य करते हैं वो आप लिख देते हैं श्यामपट्ट कार्य वाले बॉक्स में। आगे बढ़ते हैं हम दूसरे शिक्षण बिंदु पर अपने, जो है शासन काल, मतलब इनके शासन काल के बारे में हम अब बताएंगे छात्रों को। इसमें हम कुछ प्रश्न कर लेते हैं पहले। जैसे पहला क्वेश्चन करेंगे कि पुष्पभूति वंश को और किस नाम से जानते थे। छात्र बताएंगे वर्धन वंश के नाम से जानते थे। फिर क्वेश्चन करेंगे कि वर्धन वंश का प्रथम राजा कौन था। छात्र बताएंगे कि प्रभाकर वर्धन। उसके बाद हम मौन प्रश्न करते हैं, हर्षवर्धन कब राजा बने, ये हम छात्रों से पूछेंगे। छात्र यहाँ पे मौन हो जाएंगे, हम छात्र मौन लिख देंगे। हाँ, इसके ठीक नीचे छात्र छात्रा ध्यानपूर्वक सुनते हैं, या आप अवश्य ही लिखते हुए आगे बढ़ेंगे, लिखेंगे। अब स्पष्टीकरण देंगे हम। स्पष्टीकरण में लिखेंगे कि हर्षवर्धन 606 ईसा पूर्व से छः सौ सड़सठ ईसा पूर्व ब्रैकेट में लिखने के बाद 16 वर्ष की आयु में गद्दी पर बैठे। हर्षवर्धन की प्रारंभिक राजधानी थानेश्वर थी। बाद में उन्होंने कन्नौज को अपनी राजधानी बनाया। हर्षवर्धन स्वयं विद्वान थे तथा वह विद्वानों के आश्रयदाता भी थे। हर्ष ने संस्कृत में तीन नाटकों नागनंद रत्नावली प्रियदर्शिका की रचना की। चीनी यात्री हेनसांग हर्षवर्धन के समय में भारत आया था। हर्षवर्धन हेनसांग की नज़र में एक प्रजापालक एवं उदार शासक था। साम्राज्य की संपूर्ण व्यवस्था के लिए उसे प्रांतों, विषयों तथा ग्रामों में विभाजित किया। हर्ष के शासन में अपराध कम होते थे। ये हम हर्षवर्धन के शासनकाल को छात्रों को स्पष्ट करेंगे, बताएंगे, उसकी व्याख्या देंगे, ठीक है। इसके बाद श्यामपट्ट कार्य आप कर लेंगे, जो भी टीचिंग के दौरान श्यामपट्ट कार्य श्याम ब्लैक बोर्ड पे आप लिखकर छात्रों को बताएंगे, समझाएंगे, वही सारी चीज़ें हम श्यामपट्ट कार्य में लिखते हैं कॉपी में भी अपने। देखते हैं आगे हम मूल्यांकन के प्रश्न अपना, इसे हम पुनरावृत्ति के प्रश्न भी लिखते हैं। तो आपको जो उचित लगेगा, आपके कॉलेज का फॉर्मेट जिस हिसाब से होगा, थोड़े बहुत चेंजेज आप अपने हिसाब से कर लेंगे। ज़रूरी नहीं है कि सारे कॉलेज का फॉर्मेट एक सा ही हो, तो जो यहाँ पे बताया जाए सारी चीज़ें आप वही एग्जैक्ट एग्जैक्ट छापेंगे, ऐसा कुछ नहीं हो पाता है। कभी कभार बहुत से कॉलेज में बदलाव होते हैं lessonplan में, तो जो भी बदलाव होंगे वो आप कर लेंगे अपने हिसाब से। हाँ, एक चीज़ और, नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे गुप्त साम्राज्य की उपलब्धियाँ टॉपिक का lessonplan। अगर आपको उसकी ज़रूरत होगी तो आप चैनल से जुड़ना नहीं भूलेंगे, चैनल से जुड़े रहेंगे। और हाँ, Abhyuday Classes UP को अगर अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया होगा तो प्लीज़ एक बार से चैनल को सब्सक्राइब जरूर ही कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा अगर पसंद आ रही हो तो। चलिए देखते हैं मूल्यांकन के प्रश्न। पहला है, हर्षवर्धन गद्दी पर कब बैठा? दूसरा, रत्नावली किसकी रचना है? तीसरा, वर्धन वंश का प्रथम राजा कौन था? और चौथा है, हर्षचरित के लेखक कौन थे? ये हो जाता है हमारा पुनरावृत्ति या मूल्यांकन के प्रश्न। क्रिया कार्य देते हैं, सभी छात्र वर्धन वंश के बारे में घर से संक्षिप्त में लिख कर लाएंगे। ये होता है हमारा पाठ्य योजना, यहीं पे इसी के साथ समाप्त होगा। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए चैनल से जुड़े रहें। जाते वक्त चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे। Thank you.